तो जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम टू न्यू व्यूअर्स। आज जो हम चीज़ आपको बताने वाले हैं ना, that is related to computer vision. ये सब्जेक्ट मेरा फेवरेट है। क्यों फेवरेट है आपको अभी समझ आ जाएगी, because I used to be a photographer, a director, video animator और साथ में वीडियो एडिटर भी। तो कलर ग्रेडिंग और इन सारी चीज़ों को सीखते सीखते मैं कहाँ पे आके computer vision में फंसा हुआ, and you will understand why in a minute. Director का मतलब होता है जो डॉक्यूमेंट्रीज डायरेक्ट करते हैं, and I directed many documentaries, जिनमें से एक आज इंशाल्लाह आपको लिंक भी भेजूंगा, which you can actually have a look. Okay जी, लो जनाब, computer vision, इसके लिए काफ़ी लाइब्रेरीज यूज होती हैं, लेकिन मेरी जो फेवरेट है वो है open cv, which is really important for small weighted tasks. अगर आप uh, बड़ी लाइब्रेरीज की बात करें तो टॉर्च और टॉर्च विजन इसमें बहुत अच्छे तरीके से यूज हो रही हैं, टेंसरफ्लो भी यूज हो रही है, there are many other things, ठीक है। एस के इमेजेस भी है बाय the way, अगर आपको नहीं पता तो libraries are out there, but मैं आपको आज बताऊंगा कि किस तरीके से आप computer vision को अंडरस्टैंड कर सकते हैं। ये एक छोटा सा क्रैश कोर्स है जिसका मेन काम है आपको बताना कि computer vision होता है क्या और उसकी प्रैक्टिकल एप्लीकेशन विद प्रोजेक्ट्स आप कौन कौन से बना सकते हैं, ठीक है। सो, इसमें जो जो चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ, these are the list. अगर आप चाहिए तो आप इसको यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, लेकिन on the other side let's begin with that. सबसे पहली चीज ये है कि जब भी आप इस तरह की वीडियो को देखते हैं, आपके जहन में तो आता होगा यार ये क्या चीज है, हर कार को डिटेक्ट कर रहा है और उसके साथ उसकी स्पीड भी बता रहा है, डिस्टेंस भी बता रहा है, and so on and so forth. Believe me, it's like a piece of cake if you know the basics of computer vision, ठीक है। वो कैसे computer vision की बेसिक से चलता है, मैं बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करूंगा। अगर आप गौर करें इस इस वीडियो के ऊपर जो भी मैंने चलाई थी, मुझे आप में से कोई बंदा बता सकता है कि ये वीडियो एचडी है या नॉन एचडी है? जब आपने एचडी का नाम लिया, इससे मुराद क्या था? एचडी क्या होती है? High definition. High definition क्या होती है ये तो मैं पूछ रहा हूं। हाई डेफिनेशन जो बहुत साफ वीडियो है ना। तो अगर मैं आज आपको बताऊं कि कोई चीज साफ कैसे चलती है और उसके पीछे रीजंस क्या हैं, उसके बारे में डिस्कशन करते हैं। मैं बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करने वाला हूं कंप्यूटर इमेजेस से कि इमेजेस क्या होती हैं। इमेजेस का बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक या basic unit of images is called pixel. अब पिक्सल क्या होता है इसके बारे में बड़ी बहस होती है आजकल, बड़ी दुनिया को पता नहीं होता, लेकिन कहने बैठ जाते हैं कि जो 256 मेगापिक्सल का कैमरा है, 24 मेगापिक्सल का कैमरा है, फलां मेगापिक्सल का कैमरा है, सैमसंग ने इतना बड़ा कैमरा बना दिया, तो हंड्रेड्स ऐसे वो यूज करते हैं पिक्सल्स में कि क्या ही बात है। हालांकि usually it's nearly impossible to put this much bigger sensor into a mobile, लेकिन लोग सुन रहे हैं। पिक्सल्स क्या होते हैं? अ माइन्यूट एरिया, ये मिनट एरिया नहीं है बाय the way, minute है। Minute area of illumination on a display screen. ये डिस्प्ले स्क्रीन है ना, आपके मोबाइलों की होगी, आप जिस पे मेरा लेक्चर सुन रहे हैं वो होगी, उसका एक छोटा सा एरिया।
यानी कि उसको जितना आप जूम करते जाएं, अगर आप में से किसी के पास कोई जूमिंग डिवाइस पड़ी हुई है या मोबाइल का कैमरा पड़ा हुआ है, जब आप किसी एक आपके सामने स्क्रीन है उसको जूम करते हैं, वो ऐसे लाइनें लाइनें आने लग जाती है ना, और वो लाइनें लाइनें फर्दर आप और भी जूम करें ना, अगर आपके पास Samsung Galaxy S S twenty three ultra पड़ा हुआ है जिसका जूम चांद तक जाता है, अगर किसी को नहीं पता, तो वो जूमिंग डिवाइस अगर आप लगाते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि डब्बे डब्बे नजर आने लग जाते हैं एट द एंड। ये डब्बे, ये छोटे छोटे यूनिट्स जो हैं ये मिलके एक स्क्रीन बनाते हैं। दिस इज स्मॉलेस्ट बॉक्स, ये स्मॉलेस्ट एरिया, और ये वही चीज है जो मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताई, जहां पे आप एक डब्बा लेते हैं और इस इमेज को लेते हैं और उसको पिक्सल्स की फॉर्म में लेके आते हैं। तो माइन्यूट एरिया जहां पे आपकी एक इमेज की इंफॉर्मेशन होती है जो सारे मिलके एक पूरी इमेज बनाते हैं। अगर मैं आपको जूम करके ये एक डब्बा दिखाता तो एक येलो कलर था, जैसे ज्यादा पिक्सल्स मिले तो ये क्या बन गया, सूरजमुखी का पौधा या फूल, सूरजमुखी का फ्लावर, ठीक है, जिसको सनफ्लावर कहते हैं। बाय द वे यहीं पे एक हेल्थ टिप दे दूं कि सनफ्लावर कुकिंग ऑयल जरूर इस्तेमाल किया करें, क्यों उन्होंने छाड़ दो। आगे चलते हैं, घी को छोड़ दें, मतलब घी थोड़ा सा प्रॉब्लम कॉज करता है। खैर, इंट्रो टू इमेजेस, कौन कौन सी इमेजेस होती हैं, कैसे होती हैं, किस वजह से होती हैं, we will see that. Pixels क्या होते हैं, को पिक्सल क्या होते हैं, एडजेसेंट पिक्सल क्या होता है, अनअफेक्टेड पिक्सल क्या होता है, वी विल सी दैट। ये क्या लिखा हुआ है इस बॉक्स के अंदर, अगर आप गौर करें, सत्तर, ठीक है। अब अगर आप और गौर करें तो हर एक पिक्सल के अंदर तीन चीजें दिखी हैं, blue colour, green colour and red colour. ऐसे ही है, आरजीबी जिन्हें हम बोलते हैं, red green blue, red green blue, red green blue, ऐसे ही है। हर पिक्सल के अंदर ये तीन कलर्स होते हैं which makes your image a colourful image. अगर कोई हाई डेफिनेशन की बात की जा रही है, उसके अंदर कितने पिक्सल्स होते हैं, दैट टेल्स अस के क्वालिटी कितनी अच्छी है किसी स्क्रीन की या इमेज की, ठीक है। आरजीबी याद रखिएगा, हर पिक्सल के अंदर तीन लाइटें होती हैं, ये तीन लाइटों की प्रॉपर कंपोजिशन मिलके एक कलर बनाती है। इन तीनों कलर्स को बोलते हैं प्राइमरी कलर्स। इन तीनों कलर्स को मिला के आप सेकेंडरी कलर्स बनाते हैं। इन तीनों की इंटेंसिटी या इन तीनों की मिक्सचर। अभी एक मिसाल देता हूं आपको। कभी आपने किसी को पेंटिंग करते हुए देखा है, किसी पेंटर को, या आपका कोई यार दोस्त हो फाइन आर्ट्स के अंदर या किसी और डिपार्टमेंट के अंदर, तो वो क्या करते हैं, प्राइमरी कलर्स होते हैं उनके पास, उनको मिक्स करके सेकेंडरी बनाते हैं। वो कभी भी सेकेंडरी कलर नहीं लेते। हम जैसा कोई बिगिनर जाएगा, हम कहेंगे कि ये फलाने मतलब पंद्रह बीस कलर्स दे दो, वो क्या करते हैं, चार या पांच प्राइमरी कलर्स लेने, तो वो उनको मिक्स कर करके डिफरेंट कलर्स बना रहे होते हैं। तो यूजुअली स्क्रीन्स के ऊपर ये तीन कलर्स होते हैं विच मेक्स बिगर कलर्स, जो आपको डिफरेंट किस्म के कलर नजर आते हैं वो इनकी डिफरेंट इंटेंसिटीज की वजह से नजर आते हैं। और हमेशा जब आप वेबसाइट पे जाते हैं, कोई कलर देखते हैं, मैं भी आपको उसकी एग्जांपल भी देने वाला हूँ। जब आप कोई कलर देखते हैं ना किसी वेबसाइट के ऊपर, फॉर एग्जाम्पल अगर आप गूगल पे जाएं, मैं भी आपको दिखाता हूँ, और ये हम गए जी गूगल पे। गूगल के जाने के बाद हम यहाँ पे लिखते हैं कलर पिकर।
ये चेक कीजिएगा, आपके पास है जी ये वाला कलर जिसका ये वाला एक फाइनल ऑप्शन है। आप जरा गौर कीजिएगा, इस कलर की इंफॉर्मेशन में एक हेक्स कोड है। ये कोड जो है ये मजमुआ है आपके डिफरेंट किस्म के कलर्स को मिला के। अब मैं बात करता हूं दूसरी चीज की, that is called R G B. R मतलब एक सौ बानवे जो है आपने आर की वैल्यू ली, दो सौ पैंतीस ली आपने ग्रीन की और बावन ली ब्लू की। ये तीनों कंपोजिशंस मिल के ये कलर बना रही हैं। मैं इसमें थोड़ा सा ब्लू ऐड कर देता हूं, मैं कहता हूं कि जी दो सौ दस ब्लू है, वो टोटल कलर चेंज हो गया। आई समझ? अगर मैं इसको ये कहूं कि ये एक सौ बारह जो है वो ब्लू कर दें तो ये कलर चेंज हो गया। मैं कहता हूं कि जी ये दस ब्लू कर दें तो ये चेंज हो गया कलर, एक रख दें तब भी चेंज हो गया। अगर मैं इसको दो सौ बीस करता हूं तब ये वाला कलर आ गया। So it changes with the colour. ये तीनों की इंटेंसिटी, ये तीन को मिलकर बना रहे। एक और प्राइमरी कलर्स होते हैं जिनका नाम है C M Y K, cyan, magenta, yellow and black. Cyan, magenta, yellow and black. ये चार कलर्स की कंपोजिशन भी मिलके एक कलर बनाती है। या आप इन तीनों को मिला के बना लें या इन चारों को। किसी ने कलर प्रिंटर्स यूज किया है कभी? उसके अंदर कार्ट्रिजेस होती हैं, उन कार्ट्रिजेस के अंदर आप सिर्फ ये चार कलर डालते हैं, सी एम वाई के या आर जी बी, और आपके बाकी कलर्स प्रिंट होते हैं। तो इस तरीके से वो कलर प्रिंटर हमारे चलते हैं। ठीक हो गया। बाकी जो बाकी इंफॉर्मेशन एस एस वी क्या होता है, एस एच एल क्या होता है, एच एस एल क्या होता है, ये आप देख सकते हैं। इसकी भी परसेंटेज और डिग्रीज की बेस पे ये बात होती है। I am not going into details, लेकिन एट द एंड हमारे पास इस तरीके से कलर बनते हैं। कलर्स की आपको फ्रीक्वेंसी और डिफरेंट चीजें जो है वो मैंने अभी बता दी, आपको समझ आ गई होगी किस तरीके से हमारे कलर्स बनते हैं। Now we are moving ahead. अच्छा, एक होता है अनअफेक्टेड पिक्सल। जब हमने ट्राउजर की एग्जांपल देखी, वो एरिया जहां पे ट्राउजर था ही नहीं उसको बोलते हैं अनअफेक्टेड पिक्सल। यहां पे जहां पे कुछ भी नहीं है इसको बोलेंगे अनअफेक्टेड। फिर एक सेंटर में होता है जिसको हम बोलते हैं को पिक्सल, ठीक है, जो अफेक्टेड है, हाईली अफेक्टेड। फिर उसके और अनअफेक्टेड के दरमियान जो ट्रांजिशनल स्टेज पे होते हैं, these are called adjacent pixels. ये तीन किस्म के पिक्सल्स होते हैं, ये मिलके एक इमेज बनाते हैं, ठीक है। अगर वो रेड, ग्रीन और ब्लू होगा तो आपकी इमेज कलरफुल होगी। अगर सिर्फ ग्रे स्केल यानी कि दो जीरो से दो सौ छप्पन में होगा तो वो ग्रे स्केल इमेज होगी। मैं आपको अभी इन दोनों को समझाता हूँ। सेकंड, दूसरी बात पे चलते हैं। टेन पिक्सल पर इंच यानी कि एक इंच जिसको हम two point four five four centimetre भी बोलते हैं, अगर उसके एरिया के अंदर यानी कि इधर भी टू पॉइंट फाइव फोर इधर भी टू पॉइंट फाइव फोर, अगर दस पिक्सल्स आए तो इसको हम क्या बोलते हैं? टेन पिक्सल पर इंच की इमेज है, यानी कि इसकी जो रेजोल्यूशन है टेन पिक्सल पर इंच है। ट्वेंटी होंगे तो पिक्सल बढ़ जाएंगे। आपने देखा होगा जैसे आपके पिक्सल इन इमेज बढ़ जाते हैं आपकी इमेज स्मूथ आने लग जाती है। मैं एक मिसाल दूंगा, जरा समझिएगा। पुराने जमाने में जो कैमरे होते थे उनकी इमेज फटी फटी नहीं आती थी। रीजन क्या थी?
उनकी रेजोल्यूशन कम थी, सेंसर छोटे थे, पिक्सल्स कम थे तस्वीरों के। जैसे अब पिक्सल ज्यादा आ रहे हैं आपकी इमेज और भी स्ट्रांग हो रही है। तो अगर पिक्सल ज्यादा है इसका मतलब आपके पास इंफॉर्मेशन ज्यादा है। एक क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट यहाँ पे, मेरे पास सत्तर हजार इमेजेस हैं, एक है टेन पीपीआई या आप कह लें कि टेन बाई टेन की, एक है ट्वेंटी बाई ट्वेंटी की। किस इमेज पे मुझे ज्यादा प्रोसेसिंग टाइम लगेगा? ट्वेंटी वाली पे, ठीक है। यही वजह है कि जब हम computer vision का डेटा एनालाइज करते हैं, वी ऑलवेज ट्राई कि मिनिमम पॉसिबल पिक्सल पर इंच या उनकी डायमेंशन की बेस पे हम डेटा को एनालाइज करें जहां तक हमारा काम पूरा हो जाए। और हमें क्या जरूरत पड़ी है एच डी इमेजेस को एनालाइज करके अपने रिसोर्सेज ज़ाया करने की, जब हमारा मेन एम क्या है, पेंटें पता करनी है कहाँ कहाँ तस्वीरों में, तो हम वो अट्ठाईस बाई अट्ठाईस पिक्सल पे भी कर सकते हैं। We don't need to go towards like nine sixty by nine sixty, ठीक है। So that's the whole gist here. अच्छा, ये तो आपने देखी होंगी फोर बाई थ्री क्या होती है, फुल एच डी क्या होती है, सिक्सटीन बाई नाइन क्या होती है और फोर के क्या होती है। ये आपकी स्क्रीन के साइजेस होते हैं और उसके अंदर फिर डिफरेंट किस्म की डायमेंशन होती हैं। आपने देखा होगा ten eighty P, seven twenty P YouTube पे नहीं आती नीचे, फोर के, इस तरीके से वो सारी की सारी आपको यहाँ पे ये रेजोल्यूशन इस तरीके से नजर आती है। इस स्क्रीन में जितने पिक्सल हैं आप उसकी बेस पे उसको एनालाइज करके पता लगा सकते हैं कि आपकी इमेज की क्वालिटी कैसी है। और इसी वजह से जब आप कोई सैमसंग या अच्छे ब्रांड की एलईडी लेते हैं या एलसीडी लेते हैं या एफटीपी स्क्रीन लेते हैं तो उसके अंदर जो क्वालिटी वो अच्छी होती है, क्योंकि उनके अंदर पिक्सल्स की अमाउंट जो है, या आप ये कह लें कि उनके अंदर जो लाइट सेंसर्स हैं एक स्मॉल स्पॉट पे वो ज्यादा होते हैं, ठीक है। वही चीज आपको चाइना वाले या मलेशियन एलईडी क्यों सस्ती मिल जाती है, उसकी रीजन भी यही है, क्वालिटी कम होती है। अब आपको शायद समझ आ गई हो कि मलेशियन या चाइनीज एलईडी हमें पचहत्तर हजार की जो मिल रही होती है, ओरिजिनल अगर प्राइस देखी जाए वो दो ढाई लाख की होती है। So that is the reason behind that. चलें, ये तो मैंने आपको बता दिया। अब बिट और बिट डेप्थ क्या होती है इसके बारे में बात करते हैं और बड़ी डिटेल में मैं आपको बताता हूँ। ये हमारे पास बाइनरी इमेज है, ब्लैक एंड व्हाइट, ठीक है। अब देखिएगा आठ बिट, एट बिट्स का मतलब क्या है कि जब आप आर, जी और बी तीनों की जो पॉसिबल वैल्यूज हैं वो दो सौ छप्पन तक रखें, यानी कि जीरो से दो सौ पचपन या दो सौ छप्पन मैक्सिमम वैल्यू, ठीक है। जब वो मैक्सिमम वैल्यू दो सौ छप्पन आप रख सकें और इससे ज्यादा ना जा सकें तो वो एट बिट इमेजेस होती हैं। और इसमें पॉसिबल कलर्स कितने हैं? सोलह मिलियन पॉसिबल कलर्स बनते हैं इससे, अगर आप दो सौ छप्पन तक वैल्यूज रखें, और इसको बोलते हैं एट बिट। फिर आती है टेन बिट, उसके अंदर इमेजेस का कलर की रेंज टेन ट्वेंटी फोर तक चली जाती है।
और इसके अंदर वन बिलियन पॉसिबल कलर्स हैं। अगर टेन बिट आपके पास एक इमेज है या आपके पास टेन बिट की कोई फाइल पड़ी है। इसी तरह ट्वेल्व बिट है। ट्वेल्व बिट का मतलब यह है over sixty eight billion possible colours आपके पास हैं। सिक्सटी एट बिलियन की बात कर रहा हूं, ठीक है, समझ आ गई। और ये रेंजेस कौन सी हैं जो अभी मैंने आपको स्लाइडर पे चेंज करके दिखाई थी। अक्सर औकात आप देखते हैं जो बड़ी हाई क्वालिटी के कैमरे होते हैं ना, उनमें टेन बिट भी पॉसिबल होता है अगर आपको फोटोग्राफी का शौक है। ट्वेल्व बिट के बहुत हैवी सिनेमैटिक कैमरेज होते हैं, लेकिन एट बिट का हर मोबाइल में हर जगह पे एट बिट की ऑप्शन आ रही होती है। तो यूजुअली जिसके पास टेन बिट होता है उसके पास ऑप्शन ज्यादा होती है कलर ग्रेडिंग की। By the way these are the things जो आपको इस वजह से मैं बता रहा हूँ कि अगर आपकी इमेज के बिट्स और बाइट्स की बात हो तो आपको पता होना चाहिए कि अगर मेरे पास ट्वेल्व बिट का डेटा है, I have to convert that data into eight bit और उसकी मैंने कलर रेंज डिफरेंट रखनी है। सही है, यहाँ तक क्लियर हो गया। अब आगे चलते हैं। ये मेरे पास एक इमेज है, इसमें वैल्यूज कौन कौन सी हैं जी, कोई बता सकता है? ब्लैक एंड व्हाइट है image, zero shows black, one shows white, simple. तो या तो मेरे पास एरियाज ब्लैक हैं या व्हाइट हैं। स्केचिंग आप करते हैं, आप में से कोई स्केचिंग जो करते हैं लोग, जो लोग स्केचिंग करते हैं कच्ची पेंसिल के साथ, उनको पता है या तो ब्लैक एरिया होता है या व्हाइट होता है, ऐसे ही है। हाँ, हल्की सी उठा के पेंसिल करो तो ग्रे भी हो जाता है, but I am talking about black and white images, ठीक है। ये होगी बाइटोनल इमेज, इसको बोलते हैं बाइटोनल या बाइनरी इमेज। फिर हमारे पास होती है इसके अंदर बिट्स एंड बाइट्स कितने हैं हमारे पास, या तो जीरो और वन होगा कलर, या जीरो वन होगा, या वन जीरो होगा, या वन वन होगा, यानी कि हमारे पास चार कॉम्बिनेशन इसके बन सकते हैं, ठीक है, चार कॉम्बिनेशन इसके बन सकते हैं। अब इसमें मैं बहुत ज्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं करने वाला। I am going towards the next style of image which is called grey scale image, जिसके अंदर क्या होता है, मल्टी लेवल्स आपके पास होते हैं ब्लैक और व्हाइट के दरमियान, जिनको हम ग्रे बोलते हैं, ठीक है। और ग्रे क्या होता है, ये अगर टू की पावर एट आप करें तो आपके पास टू फिफ्टी सिक्स टोटल आ जाते हैं। अगर एट बिट इमेज है आपके पास तो इसका मतलब ये है कि आपके पास दो मेन कलर्स हैं, ब्लैक एंड व्हाइट, उनकी एट बिट्स डेप्थ है। तो इस तरीके से आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि टोटल आपके पास कितनी रेंज होगी कलर्स की। तो टू फिफ्टी सिक्स इस तरीके से आता है, और इसी वजह से मैं इसको two fifty six shades of grey का नाम भी देता हूं, ताकि आप, अ, sorry, two fifty four shades of grey, just a minute, मैं स्क्रीन थोड़ी सी ऊपर कर लूं। अब ये क्यों इस वजह से, इसकी वजह यह है कि हमारे पास जीरो ब्लैक है, वन वाइट है, यानी कि टॉप हमारे पास वाइट है, एक ब्लैक है, उसके सेंटर में जो हमारे पास ग्रे स्केल की वैल्यूज हैं उनको यहाँ पे लिखा गया है। यहाँ तक समझ आ गई आपको? अब तो आ गई होगी बाय the way, ठीक है। अब चलते हैं कलर्ड इमेज की तरफ। कलर्ड इमेजेस क्या होती हैं? ये मेरे पास एक इमेज है और ये इसका ग्रे स्केल वर्जन है। ये मैं ही हूँ, जवानी की तस्वीर है कोई तकरीबन ए, कुछ माह पहले की, इतनी भी जवानी की नहीं है।
तो ये ग्रे स्केल इमेज है, आपने देखा है ना, मेरे से किसी ने पूछा आपका फेवरेट कलर क्या है, तो मैंने भला क्या जवाब दिया था, उड़ा हुआ। तो यहाँ से जो उड़ा हुआ कलर है, this leaves behind the grey image. वो कहते हैं ना आज, आज मौसम बड़ा ग्रे ग्रे सा है ना, ग्रे वेदर जिसे बोलते हैं, उदास मौसम, मतलब कलर्स ही उड़ गए। समझ आ रही बात कि उदास शाम में आने वाली है ना, अब खजां के मौसम में आते हैं अक्सर औकात। तो आप देख सकते हैं कि ये हमारे पास क्या है, उड़ा हुआ। तो उड़ा हुआ कलर यानी कि कलर कोई नहीं है, लेकिन शेड्स हैं जीरो से वन तक, यानी कि 256 शेड्स ऑफ ग्रे हमारे, 254 शेड्स ऑफ ग्रे हैं। अब आगे चलते हैं, कलर इमेजेस में क्या होगा, ये जी बाबा जी हैं, खैर से ये तीनों इमेजेस मिलके एक बना रही हैं। आर यानी कि रेड, ये इसका ग्रीन वर्जन है, ये ब्लू वर्जन है, ये तीनों मिलके ये वाला कलर डिफाइन कर रहे हैं। और आपकी आंखें जो हैं आपको बताती हैं कि ये इसमें कुछ कमी है, इसमें भी कुछ कमी है, इसमें भी कुछ कमी है। इन तीनों को कंपाइल करें तो आप कहते हैं अब कुछ नेचुरल के करीब है, ठीक है। तो कलर्स के पीछे बहुत बड़ी साइंस है, अगर आप में से कोई सीखना चाहे तो गो अहेड। अगर आप कलर्स की साइंस सीख गए ना, डेटा विजुअलाइजेशन आप साथ में सीख लें, you can earn a lot of money. By the way, अगर किसी को नहीं पता तो आप चेक कीजिएगा, कोविड नाइन्टीन के दौरान जितने डेटा एनालिस्ट डिफरेंट कंपनीज ने हायर किए हैं ना, खासतौर पे न्यूज़ चैनल्स ने, कम ही किसी दौर में किए होंगे। क्यों? हमें ग्राफ बना के दो, एनिमेटेड ग्राफ, फलां ग्राफ, फलां ग्राफ। आजकल टिकटॉक के ऊपर बड़ा ट्रेंड चला हुआ है, पाकिस्तान की इकोनॉमी वर्सेस बांग्लादेश की इकोनॉमी वर्सेस इंडिया की इकोनॉमी फ्रॉम 1948। तो आप इन तीनों को कंपैरिजन कर सकते हैं। ऑब्वियसली 1971 से बांग्लादेश की होगी, सो यू कैन कंपेयर कि हम कब कब पाकिस्तान इंडिया से ऊपर था, कब कब नीचे था, और कब कब बारिश होगी। बाय द वे आज बारिश हो रही है, यू कैन अंडरस्टैंड। मैच का क्या बना है कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं है अभी फिलहाल, क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा। आरजीबी की समझ लगी होगी आपको। तो हमारे पास थ्री काइंड ऑफ इमेजेस होती हैं, bitonal, grey scale and RGB, ठीक है। और आरजीबी को अक्सर औकात कोडिंग के अंदर बीजीआर भी बोला जाता है, उल्ट लिखा जाता है बीजीआर, ठीक है। So don't worry about that, अगर ऐसा भी लिखा आता है सो यू शुड नो कि आर, जी और बी या बी, जी और आर तीनों मिलके एक इमेज को बना रहे होते हैं। अब अगर आपसे मैं क्वेश्चन पूछूं कि number of tones in an image कितनी होंगी, बाइटोनल है तो आपके पास वन बिट होगी, so on and so forth, आपके पास ये सारी इमेजेस के टोन्स आ जाते हैं। और ये मैंने आपको पहले भी बताया कि आप किस तरीके से टोन्स को मेजर कर सकते हैं, टू की पावर लिख दें eight, so on and so forth, you can understand that. इन चीजों को याद करने की हरगिज़ जरूरत नहीं है, you just need to understand कि क्या चल रहा है। वीडियो क्या होती है, अब इसके बारे में भी डिस्कशन हमने करनी है ना कि व्हाट इज अ वीडियो। आपने एक कॉन्सेप्ट सुना होगा, सीक्वेंस ऑफ इमेजेस, नहीं सुना? पुराने जमाने में वीडियो बनती थी तो वो रील नहीं ऐसे घुमा रहे होते थे, वो क्या करती थी, एक सेकंड में मल्टीपल इमेजेस ले रही होती थी और वो उसको घुमा रहे थे।
मुझे एक बात बताएं, फ्रेम्स पर सेकंड का पता है किसी को? एफपीएस, ये जो स्लोमो बनाते हैं आजकल टिकटॉक के ऊपर बच्चे, एफपीएस, उनको नहीं पता वो क्या कर रहे हैं, लेकिन आज मैं आपको समझाने लगा हूं एफपीएस क्या होता है। फ्रेम्स पर सेकंड, जब आप एक वीडियो बना रहे हैं उसमें कितनी इमेजेस एक सेकंड में ले रहे हैं, that is called frames per second. एक इमेज को फ्रेम बोला जाता है। ये कितनी इमेजेस हैं जी? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, छह इमेजेस हैं। ये टोटल छह फ्रेम्स पर सेकंड है, मतलब बहुत स्लो फ्रेम ले रहे हैं, मतलब अटकती हुई वीडियो आएगी। अब जब आप 120 फ्रेम पर सेकंड यानी कि हाई वीडियो लेते हैं, फिर बाद में उसका स्लोमो बनता है, तो इस वजह से उसकी क्वालिटी अच्छी होती है। अगर आप 30 फ्रेम पर सेकंड की वीडियो बना के उसको स्लोमो करने बैठ जाए ना, 50% स्लो कर दें, तो वो उसमें 15 फ्रेम रह जाएंगे एक सेकंड के, जो फिर एक ब्लरी इमेज देता है। तो इस वजह से फ्रेम्स पर सेकंड जिस कैमरे के हाई होते हैं वो स्लोमो अच्छा बनाता है। यूजुअली क्या होता है, video is nothing but a sequence of images. अगर आपको इमेज की टेक्नोलॉजी समझ आ गई है for computer vision, you can understand the technology behind videos. ठीक है, अब मुझे बताएं कि इसमें से बेस्ट वीडियो कौन सी है। एक लड़की भाग रही है, 50 फ्रेम्स पर सेकंड पे ये तस्वीर आई है, 24 फ्रेम पर सेकंड पे हमारे पास ये इस तरीके से चल रहा है, यहाँ पे 60 फ्रेम पर सेकंड हमारे पास चल रहे हैं। तो अगर हम इनकी वीडियो बनाते हैं so something will like this will happen. ठीक है, सो आपको एक ह्यूमन आई जो है वो उस तरीके से उसको देख पाती है। फिर हमें जब हम वीडियोस को डिटेक्ट करते हैं या हम वीडियोस को अंडरस्टैंड करना चाहते हैं, हम इमेजेस की तरह कर सकते हैं, but sometimes we need to use the tracking system in videos कि कहां पे चेहरा जा रहा है, समझ रहे हैं बात को, कहां पे कार जा रही है, याद करें पहली इमेज जो मैंने आपको स्टार्ट में बताई थी, और कहां पे ये सब कुछ चल रहा है। So this is how you can understand how the images are working, how the videos are working. अब आपको पिक्सल्स की समझ आ गई, इमेजेस की समझ आ गई, बेसिक डीप लर्निंग के एल्गोरिथम की समझ आ गई होगी। Now we will jump into some other thing, लेकिन बिफोर that आपको एक और यहाँ पे टिप मैं दे देता हूँ, जस्ट अ मिनट। यहाँ पे यूजुअली जब आप open cv या डिफरेंट किस्म की लाइब्रेरीज को यूज करते हैं तो आप इस तरीके से एक्स और वाई एक्सिस को रखते हैं। आपका ओरिजिन यहाँ पे होता है, इमेज के लेफ्ट टॉप पे, ठीक है, यहाँ पे। और अगर आप वैसे प्लॉट बनाते हैं तो आपका ओरिजिन यहाँ पे होता है, तो आप वहां से स्टडी करते हैं, समथिंग लाइक दिस। ये मेरे पास एक इमेज है, तो अगर मैं इस पॉइंट को देखना चाहता हूं तो मैं यहां से काउंट करूंगा अपना एक्स एक्सिस और यहां से वाई एक्सिस, ठीक है। तो अक्सर औकात उल्ट चलता है काम, यानी कि आप यहां से ऊपर से नीचे आते हैं, फॉर एग्जाम्पल लाइक दिस।
सही हो गया। तो आप काउंट करने के लिए इस तरीके से इनको यूटिलाइज करेंगे। So this is all about ji computer vision, जो बेसिक टेक्निक्स हैं computer vision की, ये मैंने आपको बताई, आपको समझाया कि आप किस तरीके से अंडरस्टैंड कर सकते हैं। And now you can tell me कि जनाब एक क्वेश्चन मेरा बड़ा इंपॉर्टेंट है, वो मैं आपसे पूछता हूँ। जो मैंने आपको डीप लर्निंग के लेक्चर के अंदर एक चीज बताई थी which was related to fashion MNIST data set. Fashion MNIST data set मैं आपके सामने दोबारा लेके आता हूँ ताकि हम इस पे गुफ्तगू कर सकें थोड़ी सी। और वो गुफ्तगू ये है, मुझे आप बता सकते हैं कि अगर ये images कलर्ड होती हैं तो क्या हमारा टाइम ज़्यादा लगता है या कम लगता है। मैं ये भी आपके सामने शेयर करता हूँ। ये था जी डेटा सेट, ये हमारे पास images का साइज है 28 बाई 28 और ये टोटल ग्रे स्केल के अंदर images हैं। अगर ये कलर्ड होती हैं तो हमारा टाइम ज़्यादा लगता कि कम? ज़्यादा लगता तो क्यों लगता, कम लगता तो क्यों लगता? जी कलर्ड पर ज़्यादा क्यों लग रहा है? क्योंकि जो ये काम यहाँ पे एक इमेज पे हो रहा है वहां पे तीन images पे करना पड़ता, रेड, ब्लू और ग्रीन। समझ रही बात की? यहाँ पे हम एक पे ही कर रहे हैं। आरजीबी डिफरेंट है, बाइनरी डिफरेंट है और ग्रे स्केल की डिफरेंट है। That is why whenever you are working on images patterns, तो यूजुअली आप ग्रे स्केल के अंदर उन्हें कन्वर्ट करते हैं और उसका साइज भी छोटा करते हैं। अब कभी आप computer vision की प्रॉब्लम पे काम करें जो आपकी अपनी है, तो आपके माइंड में होना चाहिए कि पहले तो साइज इतना रिड्यूस करना है जितना पॉसिबल है, मिनिमम पॉसिबल पे, ताकि कम रिसोर्सेज यूज हो। एच डी images पकड़ के नहीं उसको एनालाइज करने में बैठ जाना, बहुत टाइम लग जाएगा आपको, ठीक है। And then you have to define के grey scale is enough और you have to go with the colour images, it's up to you. Computer vision takes a lot of resources as well. यहाँ पे इस लेक्चर को मैं रोकता हूँ।